नमस्कार, सत श्री अकाल, राम राम। मैं आपका दोस्त किसान सलाहकार रमेश बाम्बू आप सभी का आपके अपने चैनल RB सलाहकार में बहुत बहुत स्वागत है। किसान भाइयों, आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद भी करता हूं कि आप हर एक वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखते हैं और उसे अपने सभी किसान भाइयों में शेयर भी करते हैं, इतना प्यार देते हैं, इतना सहयोग करते हैं, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। किसान भाइयों, आज इस वीडियो में बात करेंगे कि नरमे की शुरुआती दौर में कौन सी बीमारियों का अटैक होता है और उसका रोकथाम क्या है, उसे हम किस तरीके से नियंत्रण कर सकते हैं। ख़ास तौर पर अभी काफ़ी एरिए से फ़ोन कॉल आते हैं तो उनके सामने जो मुख्य रूप से दो समस्याएँ आती है, उनमें पहली समस्या जो है वो साथियों आ रही है थ्रिप्स की, यानी जो जूं रोग आप बोलते हैं, जो पत्ते के नीचे जूं दिखाई देती है, उसको, उसकी समस्या आ रही है। लेकिन आप इस पत्ते को देख रहे हो, ये पत्ता बिल्कुल स्वस्थ है, इस पर किसी प्रकार की कोई भी बीमारी का अटैक जो है वो नहीं है। और दूसरी समस्या किसान भाइयों आ रही है वो है गुलाबी सुंडी की। कई कई जगहों से फ़ोन कॉल आ रहे हैं कि जी गुलाबी सुंडी का जो अटैक है वो शुरू हो चुका है। तो किसान भाइयों, आप इन्हीं दो समस्याओं को लेकर या हरे तेले को लेकर विस्तार से चर्चा करेंगे। बहुत ज़्यादा समय आपका, कीमती समय आपका नहीं लूँगा, लेकिन आपको मैं मुख्य रूप से जो इससे बचाव जो कार्य है वो कैसे करना है, किस तरीके से करना है, उसके बारे में ज़रूर जानकारी देने की कोशिश करूँगा। तो किसान भाइयों, अगर आप थ्रिप्स, सफ़ेद मच्छर, वाइट फ्लाई और हरे तेले, ऐसी जो बेसिक समस्याएँ जिन्हें हम मानते हैं, उन समस्याओं के बचाव हेतु हमारे को क्या करना है। ये समस्या जब आ जाती है तब की बात नहीं कर रहा, अभी ये जो पत्ते आपको दिखाई दे रहे हैं बिल्कुल स्वस्थ है, ये नरमा अच्छे से खड़ा हुआ है और इसका कलर भी बहुत सुंदर है, शानदार है। तो इस अवस्था में हम किसान भाइयों इसके अंदर माइक्रो न्यूट्रिशन तो देते ही हैं स्प्रे के माध्यम से, फोलियर स्प्रे हम अपने खेतों के अंदर कर रहे हैं, चाहे वो एनपीके के माध्यम से हम उसे खुराक देने के कार्य कर रहे हैं या हम चाहे उसे कोई मल्टी न्यूट्रिशन देने का काम जो है वो कर रहे हैं। लेकिन उसके साथ में किसान भाइयों आपको नीम ऑयल का प्रयोग अवश्य करना है। नीम ऑयल का प्रयोग करने से पौधे के अंदर हरापन भी रहेगा और बढ़वार भी अच्छी करेगा। और इसके साथ साथ आपको बता दूं किसान भाइयों, इसके अंदर क्लोरोफिल की मात्रा है वो थोड़ी सही रहेगी और पौधे के अंदर कड़वापन रहेगा, तो उसके कारण जो भी बीमारियां हैं वो आपके खेत में जल्दी से नहीं आएगी। तो आपको नीम का जो प्रयोग है, नीम तेल का प्रयोग है, नीम ऑयल का प्रयोग है, वो आपको अवश्य करना है। हर पंद्रह दिन में जब भी कोई स्प्रे करें उसके साथ करें, या अलग से अगर आप अकेली नीम ऑयल का भी छिड़काव करते हैं तो भी कोई नुकसान नहीं है। तो आप नीम का स्प्रे अवश्य करते रहें ताकि आप जो वाइट फ्लाई है, हरा तेला है या थ्रिप्स की समस्या है उससे बच सके। समस्या आने के बाद वो बाद की बात होती है, हमें क्या करना है वो अलग बेटर होता है। और दूसरी बात करूँगा किसान भाइयों, जो गुलाबी सुंडी का अटैक हो रहा है, तो गुलाबी सुंडी का लिए साथियों बहुत ज़्यादा केमिकल आप न प्रयोग करें, क्योंकि जो कीड़ा है अगर वो टिंडे के अंदर है तो उस पर कोई दवाई काम नहीं करेगी, चाहे वो कोई कैसी भी दवाई क्यों ना हो। तो उसके लिए आप ट्रैप लगाएँ अपने खेतों के अंदर ताकि ये समस्या जो है वो पैदा ही ना हो, क्योंकि किसी भी समस्या को पहले रोक लेते हैं तो ही उसका रिजल्ट जो है वो हमारे को बढ़िया मिलता है। अगर बाद में हम धक्का करते हैं तो बहुत कम रिजल्ट मिलता है। तो किसान भाइयों, इसके लिए ट्रैप अपने खेत में ज़रूर लगाएँ। चार से छः ट्रैप लगा देंगे तो ये गुलाबी सुंडी से आपको निजात है वो ज़रूर मिल जाएगा। तो और नीम ऑयल का प्रयोग करोगे तो कोई भी समस्या है, चाहे वो गुलाबी सुंडी की समस्या है चाहे और समस्या है, वो आपके खेत के अंदर बीमारी को लेकर कम आएगी। तो यही है आज के लिए, और आगे फिर एक नई जानकारी लेकर आपके साथ आऊँगा दूसरी वीडियो में। तब आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दें, अपने सभी किसान भाइयों के अंदर शेयर भी करें। अभी हमारे खेत के अंदर बैठे हैं हम और ट्रैक्टर चल रहा है। खेत के अंदर सेलर का कार्य जो है वो प्रगति पर है। तो आप सबका बहुत बहुत स्वागत, बहुत बहुत धन्यवाद आपका प्यार सहयोग देने के लिए। हमने पिछली वीडियो में बताया था कि जिन नरमे के अंदर बढ़वार और ग्रोथ कम है उसमें क्या करें, किस तरीके से करें। आगे फिर आपको बहुत बढ़िया जानकारी लेकर आपके साथ आते हैं। धन्यवाद।